हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माय चानल स्टोरी फ्रेश माइंड गाइस मैं आज आपको बताऊंगी कि विट थाइराइड प्रेग्नेंजी को कैसे मैनेज करते हैं मुझे लास्ट सेवन यूर से थाइराइड है और बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना है कि थाइराइड में बेबी कंसीव करना नौट पॉसिबल ऐसा कुछ नहीं होता है गाइस तो जिन किसी को भी थाइराइड है तो यह वीडियो उनके लिए है और जिनको नहीं है वो लोग स्किप कर सकते हैं तो वाइस मैं आपको बताती हूं मैं जब फर्स टाइम प्रेग्निन थी तब भी मुझे थाइराइड था कॉंप्लिकेशन रहती है ऐसा नहीं है कि एकदम इजी है टफ तो होता है थोड़ा डिफिकल्ट भी होता है कॉंप्लिकेशन रहते है लेकिन यह जांज मेरी तो हो अपना खुद रख सकते हैं और अपना ध्यान रखके ही आपने बेवी का भी ध्यान रख सकते हो और अच्छे से बेव को डिलिवर कर सकते हो तो वाइस प्रेगनेंसी के टाइम में आपको थारेट में कैसे धहन रखना मैं बताती हूँ तो मैं क्या करती हूँ कि रेगुलर चेक अप करती हूँ थारेट का वो तो करना बहुत ज़्यादा ज़रूर है क्योंकि नॉर्मल कंडिशन के बदले प्रेगनेंसी में आपका हार्मोन्स लेवल थोड़ा कम ज़्यादा होते रहता है तो इसकी वज़े से आपको रेगुलर चेक अप करना बहुत ज़रूरी है जैसे कि हम थ्री-थ्री में थ्री मन्स आफ्टर करते हैं तो प्रेगनेंसी में मुझे चेक अप करते रहना चाहिए मतलब डॉक्टर से एक बार बात कर ले और उसकी हिसाब से आप उसकी जो भी गोली आती है जैसे कि 50 mg की होती है या 25 की होती है और भी कुछ बढ़के है 75 का है कुछ-कुछ 100 का है ऐसे तो उस हिसाब से आप मतलब गोली खाते रहना बहुत यह प्रक्ष नहीं आता है उनको समझ में तो बिल्कुल खाना चाहिए थायराइट की टाबलेट से प्रेगनिंसी में कोई भी प्रब्लम नहीं होती है वह उल्टा बच्चे के लिए और जो ममा होती है उसके लिए बहुत ज्यादा अच्छा होता है हाँ अगर आप टाबले हो तो प्रॉब्लिम हो सकती है यह गाइस तो रेगुलर बैसिस पे पहले यह थाराइट की टैबलेट लेनी है अच्छा उसको लेने का भी एक तरीका है वह सारे लोग आफ्टर ब्रिक्फास्ट लेते हैं तो यह गलत है मैं क्या करती हूँ कि सुबह उठे बॉर्निंग में उठे उठे बराबर कुल्ला नहीं करना है ब्रेश नहीं करना है और सीधा एक गलस पानी आप वाम वटर भी ले सकते हो मैं नॉर्मल साधा पानी फिल्टर का लेती हूँ और जो भी आपकी क्वांटिटी है गोली की वो ल प्रॉपर तरीके से नाश्टा करना है क्योंकि बहुत ज्यादा भूख लगती है इसलिए आपको नाश्टा करना ही पड़ता है तो गाइस इस तरह से आप रेगुलर बेसिस पर अगर थायराट की टाबलेट लेते हो तो आपका थायराट भी कंट्रोल में आता है और बेब जिस किसी को भी एक क्वेश्टन है जिन लोगों को एक क्वेश्टन है कि थायराट में हम अपना धायन रखे कैसे तो यह वीडियो उनके लिए हल्पूल है तो गाइस आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे पसंद आए तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राब कीज़े थैंक बाकी का मेरे नेक्स प्रडियो में बताओं